रिद्धिमा और सरिता नाम की दो बहुत अच्छी सहेलियां एक छोटे से गांव में रहा करती थी। उनकी आपस में बहुत ज़्यादा बनती थी, इसीलिए वो दोनों हमेशा साथ में ही रहती थी। रिद्धिमा और सरिता एक ही उम्र की थी और एक ही स्कूल में जाती थी। उन्हें हमेशा से ये लगता था कि स्कूल खत्म होने के बाद जब वो अपने अपने पसंद के कॉलेज में जाएंगी तब दोनों अलग हो जाएंगी, लेकिन स्कूल के बाद दोनों ने फिर से एक ही कॉलेज में एडमिशन लिया। ऐसे ही एक दिन सरिता और रिद्धिमा साथ में बैठे थे और बातें कर रहे थे। तभी रिद्धिमा सरिता से, सरिता हम हमेशा एक साथ ही रहेंगे ना? हाँ रिद्धिमा, हमें कोई अलग नहीं कर सकता। ऐसा कहकर दोनों एक दूसरे के गले लगती है। अब कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं और एक दिन अचानक से रिद्धिमा का सरिता को फोन आता है। हेलो रिद्धिमा, कैसी हो? दरअसल मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी थी। हाँ हाँ बोलो ना सरिता, क्या हुआ? मेरे पापा ने मेरी शादी तय कर दी है और लड़का मुंबई का रहने वाला है। अरे वाह सरिता, कॉन्ग्रेचुलेशंस, मैं बहुत खुश हूँ अपने बेस्ट फ्रेंड के लिए। पर रिद्धिमा, अब हम अकेले हो जाएंगे। मैं शादी के बाद मुंबई शिफ्ट हो जाऊंगी और तुम यहाँ अकेले। अरे तो क्या हुआ, मैं तुमसे मिलने आ जाया करूंगी और तुम भी तो अपने माँ पिताजी से मिलने के लिए यहाँ आओगी ही ना? हाँ हाँ बिल्कुल, बस एक बात याद रखना, मुझे कभी मत भूलना। अरे मैं तुम्हें कैसे भूल सकती हूँ, तुम तो मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो। थोड़े ही दिनों बाद सरिता की रोनित नाम के लड़के के साथ शादी हो जाती है। शादी के दिन सरिता और रिद्धिमा एक दूसरे के गले लगकर काफी देर तक रोते रहते हैं और फिर सरिता अपनी नई जिंदगी की शुरुआत करने के लिए मुंबई शहर चली जाती है। लेकिन मुंबई जाकर उसे अपने परिवार की बहुत याद आती है। इधर रोनित का परिवार भी उसे बहुत प्यार देता है। शुरू शुरू में तो उसकी सासू माँ की उसके साथ बहुत अच्छे से बनती थी। उसकी सास सरिता को कोई काम करने का मौका ही नहीं देती थी। पर जैसे जैसे दिन बीतते गए वैसे वैसे उसकी सास का रवैया बिल्कुल ही बदलने लगा था। वो घर के सारे काम सरिता से ही करवाने लगती है, लेकिन सरिता को भी काम करने में कोई आपत्ति नहीं थी। वो चुपचाप से हंसकर सारे काम करती थी। एक दिन सरिता के हाथ से गलती से एक चाय का कप गिरकर टूट जाता है और उसकी सास उसे खरी खोटी सुनाती है। अरे कलमुही कही कि ये क्या कर दिया तूने? एक तो तेरे घर वालों ने कोई दहेज नहीं दिया, पता नहीं तुझ जैसी गंवार लड़की को मेरे बेटे ने कैसे पसंद किया। यहाँ आकर मेरा घर बर्बाद करने पर तुली हुई है तू। उसी दिन रोनित सरिता के लिए नई साड़ी लेकर आता है और रोनित सरिता से,
सरिता, ये लो, मैं ये तुम्हारे लिए लाया हूँ।
आज तो कोई अवसर भी नहीं है, तो ये तोहफा किस बात के लिए?
अरे, अब मुझे अपनी पत्नी को तोहफा देने के लिए अवसर चाहिए क्या?
सरिता खुश होकर वो साड़ी अपनी अलमारी में रख देती है। ये सब देखकर रोनित की माँ को बड़ी जलन होती है और वो सरिता के साथ अब दुर्व्यवहार करना शुरू कर देती है। सरिता को वो अब दो मिनट सांस तक नहीं लेने देती, एक के बाद एक काम ही देती जाती है और तो और उसे दोपहर का खाना भी नहीं खाने देती है। और जब रोनित घर आता है तो रोनित को झूठ मूठ की कहानी सुनाने लगती है। आज तो मेरी कमर भर आई है बेटा, दिन भर पूरा काम कर करके। सरिता अपनी सास की बात सुनकर एकदम से हैरान रह जाती है और सोचने लगती है कि यह सासू माँ को आखिर हो क्या गया है, वो झूठ क्यों बोल रही है। इधर रोनित भी अपनी माँ की बात सुनकर सरिता को एक जोर से थप्पड़ लगाता है और उससे कहता है,
सरिता, क्या तुम्हें जरा भी शर्म नहीं आई? मेरी माँ को इस उम्र में तुम काम करने लगा रही हो? क्या तुम्हारे हाथ में अभी तक मेहंदी लगी है?
जी जी वो मैं। रोनित उसे कुछ बोलने का मौका ही नहीं देता, बस उसे डांट लगाता रहता है। अगले दिन से रोनित का स्वभाव भी उसके प्रति कुछ बदला बदला सा लगने लगा था। उस रात रोनित की माँ बेटे के सामने झूठ मूठ का नाटक करती है कि बहू ने उसे धक्का दिया और इसी कारण वो गिर गई और उससे उसे बहुत चोट आई है। इस बार भी रोनित ने अपनी माँ पर ही विश्वास किया। अब ऐसा अक्सर ही होने लगा था, लेकिन सरिता ने बर्दाश्त करने की सीमा पार कर दी थी। सरिता अपनी सास को माँ का दर्जा देती थी, उनका सम्मान करती थी, इसीलिए आज तक वो चुप रही। एक दिन सरिता को रिद्धिमा का फोन आता है। वो फोन पर, सरिता मैडम आजकल कहाँ हो तुम, मुझे भूल गई हो क्या, या फिर कोई खुशखबर तो नहीं आ रही? अरे तुम भी ना रिद्धिमा, कैसी बहकी बहकी सी बातें कर रही हो, तुम्हें भला कोई कैसे भूल सकता है। हाँ हाँ हाँ, और बताओ कैसे चल रही है तुम्हारी शादीशुदा जिंदगी? मत पूछो यार, अब क्या बताऊँ तुम्हें। अरे अब बताओ भी, मुझसे क्या छुपाना। सरिता रिद्धिमा को सारी बात बता देती है। मेरे पास एक प्लान है, तुम बस मैं जैसे कहूँ वैसे ही करती जाओ, देख कैसे मजा चखाती हूँ मैं इन लोगों को। नहीं नहीं रिद्धिमा, ये सब रहने दो, इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं मैनेज कर लूंगी। अब रिद्धिमा उसकी एक नहीं सुनती और सरिता को अपने घर बुला लेती है। साथ ही सरिता जैसी दिखने वाली एक हमशक्ल लड़की को उसके ससुराल में भेज देती है। वो हमशक्ल लड़की सरिता की सास से घर के सारे काम करवाती है और उसे धमकाती भी है। ए बुढ़िया, अगर तुमने अपने बेटे को कुछ बताया ना तो मैं ये जहर खा लूंगी और पुलिस स्टेशन में तुम्हारा ही नाम बताऊंगी, समझी? आज से घर के सारे काम तुम ही चुपचाप करोगी, समझी ना? उस दिन से रोनित की माँ का तो जैसे जीना ही हराम हो जाता है और वो सोच में पड़ जाती है, ये सरिता को क्या हुआ है? आज तक तो ये चुपचाप मेरी सारी बातें मान लेती थी, इसे अचानक क्या हो गया?
और ये दिखने में भी थोड़ी सी अचानक से अलग अलग सी क्यों लग रही है? उस दिन सरिता की हमशक्ल सरिता की सास को और रोनित को अच्छा सबक सिखाती है। एक दिन रोनित की माँ रोनित के पास जाकर उससे, बेटे ये शायद मेरे ही बुरे कर्मों की सजा है। मैं ही बहू की झूठी कहानियां तुम्हें बताया करती थी, उसे बहुत सताया करती थी। जब तुम उसे डांटते थे तो मुझे बहुत अच्छा लगता था, लेकिन मुझे पता नहीं था कि बहू इतनी बदल जाएगी।
माँ, आपने ये क्या किया? तुमने तो मेरा जीवन ही नर्क बनाकर रख दिया है। आपकी वजह से सरिता ये सब कर रही है, आए दिन मरने मारने की बातें करती है। ये आपने अच्छा नहीं किया माँ।
मुझे माफ कर दो बेटा, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है। तभी सरिता की हमशक्ल उनके सामने आ जाती है और सरिता की सास से, अगर तुम्हें माफी मांगनी ही है तो सरिता से मांगो। और रोनित, क्या तुम्हें एक बार भी नहीं लगा कि बीवी की एक बात तो सुन ले, बस माँ की ही बात सुने जा रहे थे। अगर तुमने सरिता की एक बात मानी होती तो आज ये दिन नहीं आता।
सरिता की बात मतलब तुम कौन हो?
तभी सरिता और रिद्धिमा घर में आ जाते हैं। सरिता और उसकी हमशक्ल को एक साथ खड़ा देखकर रोनित और उसकी माँ चौंक जाती है और वो सोच में पड़ जाते हैं कि असली बहू कौन है। तभी रोनित,
सरिता, मुझे माफ कर दो, मुझे तुम्हारी बात सुन लेनी चाहिए थी। मैं माँ की बातों में आ गया, मुझे माफ कर दो सरिता।
बहू हो सके तो मुझे माफ कर दो, मैं आज से तुम्हें कभी तंग नहीं करूंगी, लेकिन तुम ही इस घर में रहो, तुम्हारी हमशक्ल नहीं चाहिए, कभी ऐसा मत करना बहू। सास की ये सारी बातें सुनकर रिद्धिमा और सरिता की हमशक्ल जोर जोर से हंसने लगती है। रोनित के चेहरे पर भी अनजाने में एक हल्की सी मुस्कान आती है। उस दिन के बाद जब भी सरिता थोड़ी सी ऊंची आवाज में बात करती तो उसकी सास उससे पूछती, क्या तुम ही असली बहू हो? शिव नाम का एक कारपेंटर अपनी पत्नी गीता और बेटा शुभम के साथ रहता था। वो दिन रात मेहनत करता और अपने परिवार का पेट भरता था। शिव बहुत ही सुंदर सुंदर अलग अलग तरीके के दरवाजे, खिड़कियाँ, कुर्सियाँ बनाता था। सब लोगों को उसकी बनाई चीजें बहुत पसंद आती थी। शिव का बेटा भी अपने पापा की तरह कारपेंटर बनना चाहता था, लेकिन शिव उसे पढ़ा लिखा कर अच्छा आदमी बनाना चाहता था। एक दिन शुभम अपनी माँ से,
माँ, कल से मैं भी काम करने अपने पिताजी के साथ जाऊंगा। मुझे स्कूल में जाना पसंद नहीं है।
ये क्या बात कर रहे हो बेटा, तुम्हारे पिताजी तुम्हें पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाना चाहते हैं और तुम हो जो उन्हीं की तरह बनना चाहते हो। तुम्हें पता भी है तुम्हारे पापा कितना काम करते हैं, तब जाकर हमें कुछ खाने को मिलता है। अपनी माँ की बातें सुनकर शुभम को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, वो रोने लगता है। तभी काम खत्म कर शिव घर आता है तो शुभम को रोते देख शिव गीता से,
क्या हुआ शुभम, क्यों रो रहे हो?
क्या तुमने उसे कुछ कहा है?
गीता शुभम की बताई सारी बातें शिव को बताती है। तब शिव शुभम से,
ठीक है, कोई बात नहीं, कल से तुम मेरे साथ काम पर आ जाना। अब हम पहले खाना खाते हैं और खाना खाने के बाद दोनों बाहर घूमने जाएंगे।
तभी गीता खाने के लिए रोटी और चटनी लाती है। उसे देखकर शुभम गीता से,
मैं रोटी नहीं खाऊंगा, मुझे चटनी और रोटी बिल्कुल पसंद नहीं है।
खाना है तो खाओ, नहीं तो रहने दो, भूखे पेट ही रह जाओ। घर में कोई सब्जी है ही नहीं तो मैं क्या खाना पकाऊं? तुम्हारे पापा की इतनी कमाई तो है नहीं कि हम हर रोज कुछ ना कुछ अलग अलग बनाकर खाएं। शुभम अपनी माँ की बातें सुनकर चुपचाप से खाना खा लेता है। अब शिव शुभम को साइकिल पर बिठाकर जहाँ बड़े बड़े लोगों के बंगले थे वो दिखाने के लिए लेकर जाता है। उसी वक्त उनके सामने गाड़ी आकर रुक जाती है। शिव और शुभम गाड़ी की तरफ देखते हैं। गाड़ी के अंदर से एक आदमी उतरकर शिव के पास आता है और कहता है,
शिव, तुमने मुझे पहचाना नहीं? मैं तुम्हारा बचपन का दोस्त हूँ, स्वप्निल। अरे पापा के ट्रांसफर की वजह से हम लोग यहाँ से दिल्ली शिफ्ट हो गए थे, इसलिए हमारा मिलना नहीं हुआ था। हम बचपन में साथ खेलते थे, क्या तुम सब भूल गए? अरे चलो हमारे साथ घर चलो।
उसी वक्त स्वप्निल का बेटा पार्थ गाड़ी से उतरकर नीचे आता है और स्वप्निल के पास आकर स्वप्निल से,
डैड, ये अंकल कौन है? मैंने तो इन्हें कभी नहीं देखा। अरे बेटे, ये मेरे बचपन के दोस्त है और ये उनका बेटा है शिव, ये मेरा बेटा है पार्थ। चलो अब मेरे साथ घर चलो। स्वप्निल, आज नहीं, फिर कभी आऊंगा। अरे अरे बिल्कुल नहीं, यही तो रहा मेरा घर, चलो अंदर।
शिव कुछ और बोल ही नहीं पाता और वो स्वप्निल के घर के अंदर चले जाते हैं। स्वप्निल का घर इतना बड़ा और सुंदर था कि वो देखकर शिव और शुभम घर को देखते ही रह जाते हैं। तभी स्वप्निल का नौकर आता है।
रामू, शिव के लिए चाय और शुभम के लिए जूस लेकर आना।
नौकर शिव को चाय और शुभम को जूस देकर वहां से चला जाता है। उसी वक्त पार्थ स्वप्निल से,
डैडी, आज पढ़ाई करवाने की बारी आपकी है, आप मुझे प्लीज ये मैथ का प्रॉब्लम सॉल्व करवा दीजिए ना।
स्वप्निल शिव और शुभम को लेकर पार्थ के कमरे में जाता है। पार्थ का कमरा बहुत ही बड़ा था। जितना शुभम का घर था उतना बड़ा पार्थ का कमरा था, जहाँ पर बड़े बड़े खिलौने, नई नई किताबें, लैपटॉप, कंप्यूटर रखे हुए थे, जो देखकर शुभम चौंक जाता है। पार्थ अपना लैपटॉप शुरू करता है।
डैड, मुझे लैपटॉप पर ही मैथ का प्रॉब्लम सॉल्व करके बताओ। ठीक है बेटे, मैं तुम्हें अभी सॉल्व करके दिखाता हूँ। शुभम बेटा, तुम भी आओ।
शुभम पार्थ के लैपटॉप को देखता है तो देखता ही रह जाता है। उसे लैपटॉप देखकर बहुत खुशी होती है। थोड़ी ही देर में शिव और शुभम अपने घर लौटने निकलते हैं। घर जाते जाते शुभम शिवा से,
पापा, मुझे भी पार्थ जैसा ही लैपटॉप चाहिए।
बेटे, हमारी लैपटॉप खरीदने इतनी हैसियत नहीं है। हम दो वक्त की रोटी भी बड़ी मुश्किल से खाते हैं, तो मैं तुम्हें नया लैपटॉप कहाँ से ला कर दूँ? रुको बेटा, मैं अभी आता हूँ।
शिव पास के ही दुकान में जाता है और दुकान में से पुराने एक साइड से प्लेन वो पेपर इकट्ठा कर शुभम को लाकर देता है।
ये तो पेपर है, मैं इसका क्या करूं?
बेटा, तुम इसके ऊपर अपनी पढ़ाई कर सकते हो। हमारे पास तो कोई लैपटॉप नहीं है, लेकिन अगर तुम चाहो तो इसके ऊपर लिखकर पढ़ाई कर सकते हो। यही तुम्हारा लैपटॉप होगा।
अपने पिताजी की बात सुनकर शुभम बहुत दुखी हो जाता है। अब वो मन में ठान लेता है और मन ही मन
अब मैं बहुत पढ़ाई करूंगा और बड़ा आदमी बनूंगा।
अब वो घर जाकर सो जाते हैं। दूसरे दिन सुबह उठकर शिव शुभम से,
शुभम उठो, चलो, तुम आज मेरे साथ काम पर आना चाहते हो ना? चलो जल्दी तैयार हो जाओ।
नहीं पापा, मैंने सोच लिया है कि मैं भी स्वप्निल अंकल जैसा बड़ा आदमी बनूंगा और मेरे साथ आपके सारे सपने पूरे करूंगा।
उसके बाद शुभम अपनी पढ़ाई जी जान लगाकर करता है। अच्छी पढ़ाई के कारण स्कूल में शुभम को स्कॉलरशिप भी मिलती है। स्कॉलरशिप मिलते ही शुभम बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और घर आकर शिवा से,
पापा देखो, मुझे स्कूल से स्कॉलरशिप मिली है। अब मैं इस स्कॉलरशिप से कंप्यूटर खरीदूंगा।
शुभम की मेहनत देख शिव और भी ज़्यादा मेहनत करता है और उसे एक पुराना कंप्यूटर खरीद कर दिलवाता है। अब शुभम को समझ में आ चुका था कि पढ़ाई का उसके जीवन में क्या स्थान है। उसकी मन लगाकर की जाने वाली पढ़ाई देख उसके माँ पिताजी भी अब बहुत खुश है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें अगर किसी बात को बच्चे को समझाना है तो मारपीट कर नहीं समझाना चाहिए, बल्कि उसे अलग अलग प्रकार से समझाना चाहिए। एक समय की बात है, राजापुर नाम के शहर में विशाल और वामन नाम के दो दोस्त रहते थे। दोनों प्याज का व्यापार किया करते थे। उन दोनों में विशाल बहुत ही लालची था। विशाल हमेशा व्यापार उसके इच्छा के अनुसार होना चाहिए ऐसा सोचता था। दूसरी तरफ वामन एक बहुत ही अच्छा इंसान था। वो हमेशा हालातों के अनुसार व्यापार करने की सोचता था। विशाल और वामन दोनों बाजार में साथ में ही दुकान लगाकर प्याज का व्यापार करते थे। दोनों हमेशा आसपास के गांव में जाकर प्याज की खेती करने वाले किसानों से कम दामों में बहुत ही मात्रा में प्याज खरीदते थे और शहर में मार्केट में अपना दुकान लगाकर बेचते थे।
प्याज ले लो, ताजा ताजा प्याज ले लो भाई।
जोर जोर से चिल्लाकर विशाल और वामन प्याज बेच रहे थे। तभी एक आदमी प्याज खरीदने के लिए उनके दुकान पर आता है।
अरे भाई, एक किलो प्याज कैसा दिया? जी पचास रुपए भाई साहब। अरे प्याज के दाम बढ़ गए हैं क्या? हाँ जी, दाम बहुत बढ़ गए हैं अभी। मुझे दस किलो प्याज चाहिए, क्या तुम मुझे चालीस रुपए के दाम में दे दोगे?
ठीक है ठीक है, ले लीजिए। ये क्या बात हुई वामन, तुमने चालीस रुपए में हाँ कर दिया? तुम कुछ नहीं जानते हो। रुको, मैं बात करता हूँ। भाई साहब, आप दस किलो भी लोगे तो भी चालीस रुपए के दाम में प्याज नहीं मिलेगा। देखो, पचास रुपए के दाम से लेना हो तो लो, बाकी आपकी मर्जी।
विशाल के ऐसे कठोर तरीके से बात करने के कारण वो आदमी वहां से चला जाता है।
अरे विशाल, हमारे पैसे तो हमें मिल रहे थे ना, तो तुम्हें उस आदमी से ऐसे बात करने की क्या जरूरत थी? अगर वामन एक आदमी को इतने दाम में प्याज बेच दिए तो उसी वक्त सारे लोग एक के बाद एक हमारे पास इसी दाम में खरीदने आएंगे। हमें खरीदे हुए पैसों से ज्यादा से ज्यादा दाम में प्याज बेचना होगा, वरना हमारा बहुत नुकसान होगा। कल देखना, वही आदमी हमारे पास आएगा और इसी दाम में प्याज खरीदेगा। तुम ज्यादा मत सोचो भाई।
विशाल की बातें सुनकर वामन कुछ कहता नहीं है और अगले दिन विशाल के बात के अनुसार वही आदमी प्याज खरीदने के लिए वापस दुकान पर आता है।
ठीक है भाई, तुम्हारे ही दाम में दस किलो प्याज दे दो।
विशाल प्याज देकर पैसे लेता है और वामन से,
देखा तुमने वामन, कल अगर हमने चालीस के दाम में प्याज बेचा होता तो हमारा सौ रुपए का नुकसान हुआ होता। विशाल भाई, हमेशा इतना जिद्दी होना अच्छी बात नहीं है। हमें हमेशा परिस्थितियों के अनुसार ही चलना होगा, वरना आगे हमें बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। अगर तुम्हारी बात मानकर चलेंगे तो सिर्फ घाटा ही मिलेगा हमें।
वामन अपने दोस्त के खिलाफ कुछ भी नहीं कह पाता। दुकान में प्याज कम होने के कारण अगले दिन दोनों प्याज खरीदने के लिए आसपास के गांव के किसानों के पास जाते हैं और प्याज खरीद कर लाते हैं।
वामन, इस बार हमने प्याज को बहुत ज्यादा दाम में खरीदा है, इसलिए हमें उनको और भी ज्यादा दाम में बेचना होगा। ठीक है विशाल, जैसा तुम कहो।
दूसरे दिन से दोनों प्याज को ध्यान से बेचने लगते हैं। प्याज की फसल निकलने के बाद प्याज के दाम बहुत गिर जाते हैं। ये बात वामन को पता थी। वामन दुकान पर बैठकर
अरे, मुझे ये बात तुरंत विशाल को बतानी चाहिए, वरना वो सबको दाम बढ़ा चढ़ा के बताएगा और हमारे प्याज नहीं बिकेंगे।
और वामन तुरंत ही विशाल को अपने पास बुलाता है।
विशाल, विशाल, जल्दी इधर आ भाई। अरे क्या हुआ वामन, क्यों इतने जोर से चिल्ला रहे हो? विशाल, प्याज के दाम बहुत घट गए हैं। अब तुम दुकान पे आए लोगों को ज्यादा दाम बताकर वापस मत भेजो, नहीं तो बाद में हमें ही पछताना पड़ेगा। अरे वामन, क्या सिर्फ इसलिए तुम इतनी जोर जोर से चिल्ला रहे थे? अरे मेरे भोले वामन, इसमें इतनी कौन सी बड़ी बात है? कुछ दिनों के बाद दाम वापस बढ़ भी तो जाएंगे ना। मेरे पास एक कल्पना है, सुनो। हम आसपास के सारे गांवों के किसानों के पास जाकर उनके सारे प्याज कम दाम में खरीद लेंगे, ताकि किसी भी गांव में किसी के पास बेचने के लिए प्याज ही ना हो, और कुछ दिनों के लिए अपने गोडाउन में उसे छुपा देंगे। जब मार्केट में कोई प्याज बेचने आएगा ही नहीं तो दाम तो अपने आप ही बढ़ जाएंगे।
तब हम अपना प्याज बेचने निकालेंगे। मगर विशाल, हम तब तक इंतजार करेंगे तो हमारा प्याज तो खराब हो जाएगा। अगर सारा प्याज खराब हुआ तो हमें ही पछताना पड़ेगा और अब जितने पैसे मिलने वाले हैं उतने भी नहीं मिलेंगे। अरे वामन, तुम हमेशा ऐसे क्यों सोचते हो? मेरे सोच के अनुसार करेंगे तो हमें बहुत ज्यादा पैसे मिलेंगे। बस तुम इस बार के लिए मैं जो कहता हूँ वही करो। ठीक है विशाल, जैसी तुम्हारी मर्जी।
दूसरे ही दिन विशाल और वामन आसपास के सारे गांव में जाकर सभी किसानों से कम दामों में सारे प्याज खरीद लेते हैं और अपने गोडाउन में स्टोर कर देते हैं। दस पंद्रह दिन बाद मार्केट में कोई प्याज बेचने नहीं आता, इसीलिए प्याज की मांग और दाम बहुत बढ़ जाते हैं। तभी वामन विशाल के पास आकर विशाल से कहता है,
अरे विशाल भाई, प्याज के दाम तो बहुत बढ़ गए हैं। मुझे लगता है कि अब हमें प्याज बेचने ही चाहिए। देखा देखा मेरे दिमाग का कमाल। वामन, अगर तुम मेरी बात हमेशा सुनोगे और तुम बस मैं जैसा कहूँ वैसा करोगे तो हम जल्द से जल्द इस शहर के सबसे बड़े धनवान व्यापारी होंगे। मेरी ये बात हमेशा ध्यान में रखो। और हाँ, और कुछ दिनों के लिए रुक जाओ, अभी तो सिर्फ अस्सी रुपए दाम है, और थोड़े दिन रुको, इस बार तो हम मुनाफा ही मुनाफा कमाएंगे। अरे दोस्त, अस्सी भी बहुत होते हैं, हमें अब प्याज बेच देने चाहिए। अरे भाई, फिर वही बात, रुको जरा, मैं जैसा कहता हूँ वैसा ही करो बस।
वामन अपने दोस्त की बात मानता है और प्याज ना बेच के वैसे ही रखता है और दाम बढ़ने का इंतजार करता है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। कुछ दिनों बाद विशाल को पता चलता है कि प्याज के दाम अब बहुत बढ़ गए हैं। अब दोनों अपने गोडाउन के प्याज बेचने के लिए निकालते हैं और एक किलो प्याज दो सौ रुपये में बेचना शुरू करते हैं। शहर में कई प्याज ना मिलने की वजह से लोगों को प्याज की ज़रूरत थी और कोई चारा ना होने पर वो एक किलो के दो सौ रुपये देकर उनसे प्याज खरीदते हैं। इस बार विशाल और वामन को व्यापार में बहुत लाभ होता है। इससे विशाल का लालच और भी बढ़ जाता है और इसी तरकीब को हमेशा अपनाने लगता है। लाभ के लालच में विशाल वामन की बातों को हमेशा नज़रअंदाज करने लगा। वो अब गांव के किसानों से सारे प्याज खरीदता था और दाम बढ़ने का इंतजार करता और जब प्याज के भाव बढ़ जाते तभी उन्हें बेचता था। इसको अब विशाल ने अपनी आदत बना ली थी। लेकिन एक बार उनका प्याज के दाम बढ़ने का इंतजार दिनों से महीनों में बदलना शुरू हो जाता है और उनके प्याज को भी गोडाउन में रखे हुए बहुत समय बीत चुका था। एक दिन वामन गोडाउन में जाता है तो उसे दुकान में बदबू सी आने लगती है। जब वो गोडाउन में अंदर जाकर देखता है तो उसे अपने सारे प्याज सड़े हुए दिखाई देते हैं। वामन तुरंत ही विशाल को बुलाकर उसे सड़े हुए प्याज दिखाता है। नुकसान होता देख विशाल को अपनी गलती का एहसास होता है। उसके लालच और स्वार्थ के कारण उन्होंने आज तक जितना मुनाफा कमाया था वो सब मिट्टी में मिल चुका था। वामन की बात ना मानना उसे बहुत दुखी कर गया।
वामन भाई, ये सब मेरे लालच के कारण ही हुआ है, मुझे माफ करो दोस्त। हमेशा अपनी इच्छा के अनुसार सब कुछ होना चाहिए, ऐसा व्यक्तित्व अच्छा नहीं है विशाल। कम से कम अब ये बात को समझो कि हमेशा हालातों के अनुसार ही चलना हमेशा अच्छा होता है। हाँ वामन, हमें पता नहीं होता कि हमारी स्थिति कब बदलेगी, इसलिए हमेशा हालातों के अनुसार ही चलना सही है। अगर मैंने तुम्हारी ये बात सुनी होती तो हमें इतना भारी नुकसान कभी नहीं होता। मुझे लालची नहीं होना चाहिए था वामन। मेरे दोस्त, अब आगे से ऐसा कभी नहीं होगा, मुझे माफ कर दो भाई। तुम्हें तुम्हारी गलतियों का एहसास हो गया, मुझे सिर्फ इतना ही काफी है। जो हो गया सो हो गया, अब से हम हमेशा इस चीज का ध्यान रखेंगे। हाँ बिल्कुल मेरे दोस्त।
और तब से दोनों दोस्त बिना कोई लालच किए अपना व्यापार चलाते हैं और खुश रहते हैं। दोस्तों, सब कुछ हमेशा हमारे इच्छा के अनुसार नहीं होता, इसलिए जिद करना अच्छा नहीं होता। हमें हमेशा हालातों के अनुसार अपना व्यवहार बदलना चाहिए और कभी लालच नहीं करना चाहिए। लालच हमेशा से एक बुरी बला है।